किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूँ दशरथ धाकड़। आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। इस वीडियो में हम गेहूँ की खेती के बारे में बात करेंगे। गेहूँ में जब बालियाँ बनना शुरू होती है उस समय हमें गेहूँ में किन चीज़ों का प्रयोग करना चाहिए, गेहूँ में हमें क्या यूरिया डालना चाहिए, क्या हम पीजीआर डाल सकते हैं, टॉनिक का प्रयोग करना चाहिए, पोटास देना चाहिए या एनपीके घुलनशील खादों का प्रयोग करना चाहिए। किसान भाइयों, इस समय अगर आप सही चीज़ का प्रयोग करते हैं तो सभी पौधों पर बालियां भी एक साथ आती है, बालियां लंबी बनती है और आप गेहूं की खेती से ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार ले सकते हैं। इस समय पौधे को भरपूर मात्रा में पोषण की भी आवश्यकता होती है, इसलिए मैं ये वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ। इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ, आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, पास में आए घंटी के निशान को ज़रूर दबाइए, जिससे हम आगे जब भी नया वीडियो लेकर आए तो तुरंत आपको जानकारी मिल जाए। किसान भाइयों, अधिकतर क्षेत्रों में गेहूं की फसल गबोट अवस्था से बालियां बनने वाली अवस्था में चल रही है, यानी कि लगभग सभी क्षेत्रों में गेहूं की फसल में अब बालियां निकलना प्रारंभ हो चुकी है। किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं यूरिया की। तो बालियां निकलते समय किसी भी रूप में आपको गेहूं में यूरिया का प्रयोग नहीं करना है। यूरिया की आवश्यकता पौधे की शुरुआती स्टेज यानी कि वानस्पतिक स्टेज में होती है। इस समय यूरिया किसी भी प्रकार से फसल में फ़ायदा नहीं करता है, तो बालियां निकलते समय आप यूरिया का भूल भूल कर भी प्रयोग ना करें। इसके बाद आता है पीजीआर। किसान भाइयों, गेहूं की फसल में बहुत से किसान भाई हाइट को कंट्रोल करने के लिए पीजीआर के रूप में बीएसएफ कंपनी की लियोसिन पीजीआर का प्रयोग करते हैं। किसान भाइयों, अगर आपने गेहूं की वेराइटी जो कि ज़्यादा लंबी होती है लगाई हुई है या आपके खेत में गेहूं की फसल की हाइट ज़्यादा हो चुकी है, ऐसी स्थिति में किसान भाई गेहूँ में पीजीआर के रूप में बीएसएफ कंपनी की लियोसिन का प्रयोग करते हैं। आप भी इसका प्रयोग अपनी फसल की कंडीशन के अनुसार कर सकते हैं। अगर आपने मध्यम वर्गीय गेहूँ की वैरायटी लगाई है तो व्यर्थ में आप इसका प्रयोग ना करें। अगर आप इसका प्रयोग कर रहे हैं तो इसकी मात्रा लगभग 200 से 250 एमएल एक एकड़ में आप 150 लीटर पानी में घोल बनाकर स्प्रे कर सकते हैं। इसके बाद आता है पोटास। किसान भाइयों, गेहूँ में पोटास का सबसे ज़रूरी स्थान माना जाता है। खास करके गेहूँ में जब बालियाँ निकलती है, दाना भराव शुरू होता है, इस समय पौधे को सबसे ज़्यादा पोटास की आवश्यकता होती है। किसान भाइयों, पोटास एक प्रकार से पौधे में दाना भराव में मदद करता है, दानों का आकार बढ़ाने का काम करता है।
आपने अगर म्यूरेट ऑफ पोटास का बुआई के समय प्रयोग कर लिया है तो इस समय आप एनपीके घुलनशील खादों का प्रयोग कर सकते हैं। और अगर आपने बुआई के समय म्यूरेट ऑफ पोटास नहीं डाला था तो इस समय आप रेत में मिलाकर भी गेहूं की फसल में पोटास का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन इसका रिजल्ट आपको धीरे-धीरे मिलेगा। इसके स्थान पर आप एनपीके जीरो बावन चौंतीस या जीरो जीरो पचास का प्रयोग कर सकते हैं। इस समय पौधे को टॉनिक की काफ़ी कम मात्रा में आवश्यकता होती है, तो गेहूं में आप इस समय टॉनिक के बजाय एनपीके खादों का प्रयोग जरूर करें। इसी के साथ आप बोरोन का प्रयोग भी कर सकते हैं। बोरोन का प्रयोग करने से भी गेहूं की फसल में आपको काफ़ी शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा। गेहूं की ग्रोथ भी आसानी से बढ़ेगी, गेहूं की बालियां भी लंबी बनेगी और आप गेहूं की खेती से ज़्यादा पैदावार ले पाएंगे। तो किसान भाइयों, गेहूं में जब बालियां निकलना शुरू होती है तो इन चीज़ों का प्रयोग आप अलग-अलग समय पर कर सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा और आप गेहूं की खेती से बम्पर उत्पादन ले पाएंगे। तो किसान भाइयों, ये थी छोटी सी जानकारी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने किसान भाइयों के पास शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद। जय किसान।